प्रेज लॉर्ड, हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो। हमारे अति पवित्र परमेश्वर के नाम की स्तुति और आराधना आज के दिन हो। हालेलुया। मेरे प्रिय लोग, परमेश्वर ने हमें एक साथ 2021 सितंबर 27 तारीख अनुग्रहित करके दिया है। प्रभु की कृपा से उनकी स्तुति और आराधना करने का हमें ये बड़ा एक सुंदर आशीष मिला है, इसलिए धन्यवाद करें। हालेलुया। पिछले पूरे दिन भर प्रभु ने हमें संभाला, हमें अच्छी नींद दी, उसके लिए हम धन्यवाद करें। प्रभु की आशीष है मेरे प्रिय लोग कि हम प्रभु के दया से, हम आरोग्य से, बल के साथ, समाधान के साथ आज जग पाए हैं। इसलिए हाथ उठाकर प्रभु की स्तुति करें। धन्यवाद पिता, हम आपकी आराधना करते हैं, आपकी स्तुति करते हैं प्रभु। पिछले पूरे दिन भर आपकी कृपा से आपने हमें संभाले रखा, उसके लिए धन्यवाद, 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 धन्यवाद। हालेलुया। धन्यवाद मेरे प्रिय प्रभु। हालेलुया। दिल से धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। स्तुति हो, स्तुति हो। प्रभु की कृपा में हमें संभाले रखा। प्रभु ने हमें पिछले दिन भर अपने पंखों के आड़ में संभाला, रात को भी अपने पंखों के आड़ में संभाला। हमें आज भी प्रभु ने अपनी दया से हमें जगाया है और हम आज जब प्रभु की स्तुति करते हैं तो हम धन्यवाद करें आज के दिन के लिए भी, क्योंकि प्रभु हमें आज भी अपने विश्वास योग्यता के साथ हमें जयवंत चलाने वाले हैं। हमारा प्रभु कभी बदलता नहीं है, वो हमेशा अटल है। उनकी कृपा हमारे जीवन में हमेशा की है, उसके लिए धन्यवाद करें। ये प्रभु आपकी दया है, आपकी कृपा है हमारे जीवन में, उसके लिए धन्यवाद पिता, धन्यवाद। स्तुति करते हैं प्रभु। हालेलुया। आपके हर एक आशीषों के लिए धन्यवाद, आपके हर एक परिपालन के लिए धन्यवाद, आपके हर एक राहों के लिए धन्यवाद पिता। हालेलुया। भजन संहिता 28 के छठवें वचन में लिखा है, यहोवा की स्तुति करो, उसने मुझ पर करुणा करने की विनती सुनी। यहोवा मेरी शक्ति है, वह मेरी ढाल है, मुझे उसका भरोसा था, उसने मेरी सहायता की। मैं अति प्रसन्न हूँ और उसके प्रशंसा के गीत गाता हूँ। यहोवा अपने चुने राजा की रक्षा करता है, वह उसे हर पल बचाता है। यहोवा ही उसका बल है। हे परमेश्वर, अपने लोगों की रक्षा कर, जो तेरे हैं उनको आशीष दे, उनको मार्ग दिखा और सदा सर्वदा उनका स्थान कर। हालेलुया। उनका उत्थान कर। आमेन। इसलिए हम भी क्या करें, परमेश्वर की स्तुति करें। हमेशा परमेश्वर ही हमारी यीशु मसीह पर अपनी भरोसा को जब रखते हैं तो प्रभु हमारी रक्षा करते हैं, वो हमें हर पल बचाते हैं। हालेलुया। हमारा परमेश्वर हमारा बल बनता है। हालेलुया। वो हमारी रक्षा करता है और वो हमें आशीष देते हैं। हालेलुया। वो मार्ग दिखाकर सदा सर्वदा हमें उत्थान करते हैं। हालेलुया। इसलिए धन्यवाद करें, स्तुति करें। आइए आंखों को बंद करें, हम साथ में प्रार्थना करेंगे। हमारे स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद करते हैं, स्तुति करते हैं प्रभु, आपकी आराधना करते हैं प्रभु, क्योंकि आप इस स्तुति के योग्य है। हालेलुया। प्रभु, ये आशीष दिन के लिए हम धन्यवाद करते हैं। पिछले दिन और रात अद्भुत तरीके से आपने हमें संभाला, उसके लिए धन्यवाद। कृपा के साथ आपने हमें सोने में और जगने में आपने हमें आशीष दी, उसके लिए धन्यवाद करते हैं।
प्रभु ये संदेश सुनने वाले हर एक जन को यीशु मसीह के नाम से हम आशीषित करते हैं। हालेलुया। प्रभु ये संदेश सुनने वाले हर एक जन यीशु मसीह के नाम से आशीषित रहे, इनका परिवार आशीषित रहे, इनका जीवन आशीषित रहे, इनका पारिवारिक जीवन आशीषित रहे, इनका काम आशीषित रहे, इनके बच्चे आशीषित रहे। हालेलुया। प्रभु आपने इनके परिवार में समाधान, खुशी सबसे आपने भर के रखा है, उसके लिए धन्यवाद। कोई भी अगर रोग से पीड़ित है आज के दिन यीशु मसीह के नाम से चंगाई मिले। हालेलुया। हर एक रोग के बंधन आज यीशु मसीह के नाम से हम तोड़ते हैं। हालेलुया। प्रभु अद्भुत कार्य आप कर रहे हैं, उसके लिए धन्यवाद। हालेलुया। प्रभु आपसे सब कुछ संभव है। आप हर एक जन को रक्षा देते हैं, हर एक जन को आप उत्थान करते हैं, उसके लिए धन्यवाद पिता। आपकी दया से, आपकी कृपा से हर एक के जीवन को आप भरपूरी से भरते हम प्रार्थना करते हैं। वैसे ही जिनको भी अपने पेट में, अ, जो कब्ज से, अ, पीड़ित है या एसिडिटी से पीड़ित है, यीशु मसीह के नाम से उनको चंगाई मिले। अल्सर या छाले से जो पीड़ित है, यीशु मसीह के नाम से उनको चंगाई मिले। जो शरीर में, त्वचा में जो सोरियासिस से जो पीड़ित है, यीशु मसीह के नाम से उनको चंगाई मिले। उसके पीछे जो भी, अ, बुरी आत्मा है, यीशु मसीह के नाम से दूर हो जाए। हालेलुया। पूर्ण समाधान यीशु मसीह के नाम से हम घोषित करते हैं उनके शरीर में। हालेलुया। पूर्ण चंगाई यीशु मसीह के नाम से घोषित करते हैं उनके शरीर में। जो भी आर्थिक विषय में जो बाहर से है, प्रभु आप उनके लिए रास्ता खोल के दे। जो जिनको काम नहीं है, आप उनके लिए रास्ता खोल के दे। हालेलुया। जिनको भी जो भी व्यक्तिगत तौर से जो परेशानियां हैं, जो उनकी ज़रूरतें हैं, आप प्रभु उनके लिए आप रास्ता खोल के दे। अब उनके जीवन में काम का विषय हो या न्याय को लेकर कोई विषय हो या कोई भी पारिवारिक विषय हो, सब आपके हाथों समर्पित करते हैं और आपने अद्भुत हाथ उनके ऊपर रखा है, उसके लिए धन्यवाद। अद्भुत कार्य आपने की है आज के दिन, उसके लिए धन्यवाद करते हैं पिता। हालेलुया। आज शाम का मीटिंग को भी आप सबसे आशीषित कर रहे हैं, उसके लिए धन्यवाद प्रभु। शनिवार से जो प्रार्थना और उपवास का जो समय शुरू होगा, प्रभु सबसे ज्यादा आशीषित करे आप उनको। हालेलुया। प्रभु सारा आदर और महिमा हम आपको ही देते हैं, यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया। परमेश्वर आपको बहुत आज से आशीष दे। आ, जैसे कि आप जानते हैं, लेकिन फिर भी हम आपको एक बार याद दिलाते हैं कि आज शाम को साढ़े नौ बजे इंडियन समय, आ, जूम में मलयालम मीटिंग रहेगा, बाइबल स्टडी रहेगा। आप ये संदेश सुनने वाले हर एक जन उसके भागी बने और परमेश्वर आपको बहुत आज से आशीष दे। हालेलुया। इस मीटिंग में हम, अ, रोगियों के लिए प्रार्थना करेंगे, हम, अ, मध्यस्थ सबके लिए प्रार्थना करेंगे, वचन से हम सीखेंगे, आराधना करेंगे। हालेलुया। इसलिए निश्चय तौर से आप उसके भागी बने और आप दूसरों को भी आमंत्रित करें और दिन भर हम प्रार्थना करें, बीच बीच में याद करके हम धन्यवाद देते हुए प्रभु से प्रार्थना करें कि आप शाम की मीटिंग को अनुग्रहित करें, आशीषित करें, आप मुझसे बात करें और जो भी आते हैं उस मीटिंग में सबसे आप बात करें। हालेलुया।
और साथ ही साथ जो सात दिन का प्रार्थना और उपवास का समय रहेगा शनिवार से, उसके लिए आप तैयारी के साथ आज से ही शुरू करें। आप आ, मानसिक तौर से, शारीरिक तौर से, सब जगह से हम एक तैयारी में रहे कि हम उस मीटिंग के भागी हो सके और परमेश्वर के आशीष को हम अनुभव करें अपने जीवन में। आइए वचन से हम पढ़ेंगे जो प्रभु ने दिया है आज के दिन। यूहन्ना की किताब दो का तीसरा वचन से हम पढ़ते हैं, उसमें से लिखा है, वहां जब दाखरस खत्म हो गया तो यीशु की माँ ने कहा, उनके पास अब और दाखरस नहीं है। हम ये वाला भाग अच्छे से जानते हैं कि यहाँ पर गलील के काना में एक विवाह हो रहा था। वहाँ पर यीशु की माँ और यीशु और सभी शिष्य लोग वहाँ पे बुलाए गए थे। और हम जानते हैं कि यहाँ पे यीशु की जो माँ है, वहाँ पर मरियम को पता चलता है कि इनके घर में दाखरस कम होता जा रहा है या दाखरस खत्म हो गया है। और उस समय में उस उस जगह के संस्कार के अनुसार अगर दाखरस खत्म हो जाता है तो वो बहुत बड़ा निंदा का कारण बनता है। शादियों में, विवाह में अगर दाखरस खत्म हो गया तो वो लज्जा की बात होती है। तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि ये जो लज्जा या जो निंदा है उसको बदल कर वो एक बहुत बड़ा आशीष का कारण बन जाता है। यहाँ पर हम आगे क्या देखते हैं कि जब वहाँ पे दाखरस खत्म हो जाता है करके यीशु मसीह से कहा जाता है, तो पवित्र आत्मा आज मुझसे और आपसे यही कह रहे हैं कि हम में जो भी कमियां घटी है या हम में जो भी चीज़ें खत्म हो गई है, जो हमारे जीवन में नहीं है, वो प्रभु उसको पूरा कर कर उसको आशीष से भरने वाला प्रभु है। कल हमने सीखा था परमेश्वर हमें ऊंचा उठाते हैं और आज हम क्या पढ़ रहे हैं कि परमेश्वर हमारे कमी घटी को दूर करते हैं। हालेलुया। इसलिए हम ये वचन को जिस तरह से अच्छे से जानते हैं कि यहाँ पर परमेश्वर क्या अद्भुत कार्य करते हैं। यीशु मसीह वहाँ पर जो पत्थर के जो भरनियाँ थी, वहाँ पे मटके जो थे, उसमें प्रभु से प्रभु ने वहाँ पे सेवकों से कहा कि उसमें पूरा पानी भर देने को। और फिर वहाँ पर पूरा भरने के बाद जब यीशु मसीह ने कहा कि उसमें से निक, उसमें हाथ डालकर दावत का इंतज़ाम कर रहे हो, प्रधान के पास ले जाओ, और वे उसे ले गए। थोड़ा बाहर निकालकर उन्होंने जब वहाँ लेके गए, जो वहाँ के प्रधान थे, वहाँ पे प्रधान को लेके गए, तो उन्होंने क्या कहा कि ये सबसे ज़्यादा, सबसे सबसे ज़्यादा अच्छा दाखरस तुम अब लेकर आए हो। हालेलुया। तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं, हमारे जीवन में कोई भी कमियां घटी हो मेरे प्रिय लोग, परमेश्वर यीशु मसीह काफी है जो हमारे हर एक कमी घटी को प्रभु सबसे ज्यादा उत्तम बनाने योग्य। हालेलुया। हम जानते हैं उस घर में क्या हुआ। वहां पर यीशु मसीह से कहा जब गया था कि वहां पे दाखरस खत्म हो गया, तो यीशु मसीह ने वहां पे अपने सेवकों से कहा कि वो जो पत्थर का जो भरनी है या मटके जो रखे हैं उसमें पूरा ऊपर तक पानी भरने को कहा गया, लबालब भर दिया करके कहा गया, उस भर देने को कहा गया। उसके बाद हम क्या देखते हैं, वहाँ पर उसमें से बाहर निकाल कर वहाँ पे प्रबंधों को, वहाँ पे जो प्रधान है उनको देने के लिए कहा गया। और वहाँ पर दाखरस जब गया या उन्होंने पिया तो उन्होंने कहा कि सबसे अच्छा, सबसे उत्तम दाखरस क्यों तुमने अब तक रखा, सबसे अंत में क्यों दे रहे हो करके वहाँ पे पूछते हैं। हालेलुया। तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि हमारा यीशु मसीह भी हमारे जीवन में वैसे ही अद्भुत कार्य करते हैं। जब भी हमें कोई भी कमी या घटी हो तो भी प्रभु हमारे उस कमी घटी को दूर करके सबसे बड़ा आशीष का कारण बना सकते हैं। हालेलुया। हमारे हर एक कमियों को दूर करने वाला हमारा यीशु मसीह ही है। हालेलुया। हम जानते हैं पुराने नियम में भी जब अगर देखें तो गेहजी से क्या जाता है, शूनेमाइट जो स्त्री होती है कि उन के जीवन में वहाँ पे रहने के लिए या खाने में अगर कुछ भी है या उनके घर में कोई भी कमी या घटी है तो बताओ करके। तो वहाँ पर गेहजी बताते हैं एलिय्याह को कि उनको एक बच्चा नहीं है। और जब ये बोला जाता है जो वहाँ पे जो वो स्त्री जो बूढ़े हैं उनको परमेश्वर कैसे आशीषित करते हैं, एलीशा के द्वारा वो कैसे अद्भुत कार्य करते हैं। हालेलुया। वैसे ही मेरे प्रिय लोग, अगर हमारे जीवन में कोई भी कमी या घटी हो, परमेश्वर आपको उसमें से बाहर निकालकर प्रभु आपकी कमी घटी को दूर करके वो पूरी तरीके से आशीषित करेंगे। वो अगर आपके बच्चों के विषय में हो या आर्थिक विषय में हो, आत्मिक विषय में हो, कोई भी विषय हो जहाँ पर आप कमी देखते हो, वहाँ पर उस कमी को दूर करके प्रभु आशीषित करेंगे, भरपूरी से प्रभु आशीषित करेंगे। हालेलुया। इसलिए विश्वास से कहे कि मेरे कमी को दूर करने वाला मेरा प्रभु है। आज जैसे मैंने संदेश में सुना, मेरे परिवार का ये विषय, मेरे आर्थिक विषय में, मेरे हर एक जीवन के हर एक परिस्थिति में, हालेलुया। अगर आपको ऐसा लगता है कि हमारे घर में प्रार्थना कम हो रहा है, हम पारिवारिक तौर से प्रार्थना नहीं करते, तो वो एक कमी है मेरे प्रिय लोग, उसके लिए भी प्रार्थना करें कि वो कमी को प्रभु आप दूर करके दे। हालेलुया। और भरपूरी कर, भरपूरी से आशीषित करे। मेरे बच्चों का जो स्वभाव है वो भी प्रभु आपके परफेक्शन में, आपके उस उत्तम स्वभाव में आने में सहायता करे। हालेलुया। प्रभु हमारे हर एक विषय में, हमारे काम के विषय में भी हो, हमारे शरीर में अगर कोई कमी हो तो भी वो भी प्रभु को बताए। प्रभु आप मेरे हर एक कमियों को आप दूर करें। हालेलुया। हर एक घटी को आप दूर करें। हालेलुया। इसलिए आज अपने मन में आप बड़े अक्षरों में लिख कर रखे कि परमेश्वर मेरा हर एक कमी घटी को दूर करके मुझे भरपूरी से आशीषित करने वाला प्रभु है। इसलिए धैर्य से ये कहे, धैर्य से आगे बढ़े, विश्वास करे, प्रभु हमारे समाधान को बढ़ाने वाला प्रभु है। हालेलुया।
अगर हम देखें काना के जीव, काना के घर में भी वहाँ पर जो कमी थी, दाखरस की कमी थी, उस विवाह में जो दाखरस की कमी थी उसको प्रभु ने दूर करके प्रभु ने आशीषित किया। उनकी जो कमी या उनकी जो दुख जो था उसको हटाकर प्रभु ने समाधान खुशी से भर दिया। उनका जो लज्जा से उन्होंने, प्रभु ने वहाँ लज्जा के उस अवस्था से प्रभु ने उनको अ, अभिमान से उनको उड़ाया। इसलिए हम धन्यवाद करें। हालेलुया। इसलिए आपके जीवन में कोई भी किसी भी बात की कमी हो, हम प्रभु से कहें, मेरे परिवार में ये विषय या मेरे शरीर में ये विषय है, मेरे हर एक विषय को आपके हाथों समर्पित करता हूँ, मेरे जो आत्मिक विषय है वो भी आपके हाथों समर्पित करता हूँ, करती हूँ। आपके परिवार में, आपके घर में कोई बात हो तो वो भी आप कहें। हालेलुया। जैसे कि हम देखते हैं कि शूनामाइट की जो स्त्री थी, वहाँ पर उनके जीवन में खुशी भर गई। हालेलुया। वैसे ही आपके जीवन में भी प्रभु खुशी के साथ भर देंगे। हालेलुया। इसलिए मेरे प्रिय लोग, आपके घर में प्रभु खुशी को भेज रहे हैं, संतोष को भेज रहे हैं। हालेलुया। जो भी कमी है उसको दूर करके खुशी से प्रभु आशीषित करने वाले हैं। हालेलुया। अपनी आशीषों से आपके घर को, आपके जीवन को भर रहे हैं। हालेलुया। प्रभु आपको इस वच-, इस वचन से आशीषित करे। मेरे साथ कहा यीशु मसीह के नाम से हम बढ़ेंगे और बढ़ेंगे और बढ़ते ही जाएँगे। We are blessed, we are really blessed, we are permanently blessed. God bless you, God bless you, God bless you. और याद रखिए, ये वचन अगर आपके लिए आशीषित रहा तो आप दूसरों को भी भेजें, क्योंकि हमारी कमी घटी को दूर करके अब दी आशीषों से भरने वाला हमारा प्रभु है। हालेलुया।